Hello friends, study with Mayank के Current Affairs सेशन में आपका स्वागत है। ये current affair SSC, banking, railway, state PCS, CDS, CAPF, NDA और अदर कॉम्पिटिटिव एग्जाम आदि में सहायक होंगे। आज की डेट है 11 अक्टूबर 2021। तो चलिए आज का करंट अफेयर शुरू करते हैं। आज का पहला प्रश्न है, हाल ही में स्वदेश दर्शन योजना के तहत पर्यटन मंत्रालय ने बौद्ध सर्किट विकास के लिए 325.53 करोड़ रुपए लागत की कितनी परियोजनाओं को मंजूरी दे दी है? ऑप्शन ए पाँच, ऑप्शन बी छः, ऑप्शन सी सात, ऑप्शन डी आठ। देखिए, हाल ही में स्वदेश दर्शन योजना के तहत पर्यटन मंत्रालय ने बौद्ध सर्किट विकास के लिए 325.53 करोड़ रुपए लागत की पाँच परियोजनाओं को मंजूरी दे दी है। इसने केंद्र सरकार की देखो अपना देश पहल के हिस्से के रूप में एक बौद्ध सर्किट ट्रेन फैम टूर का भी आयोजन किया है। इस दौरे में बिहार में बिहार में बौद्ध गया, राजगीर, नालंदा और उत्तर प्रदेश में सारनाथ, वाराणसी गंतव्य शामिल है। स्वदेश दर्शन केंद्रीय केंद्रीय क्षेत्र की योजना है, जिसे वर्ष 2014-15 में देश के थीम आधारित पर्यटन सर्किट के एकीकृत विकास के लिए शुरू किया गया था। इस योजना की परिकल्पना अन्य योजनाओं जैसे कि आपका स्वच्छ भारत अभियान, skill India, make in India आदि के साथ सामंजस्य स्थापित करने के लिए की गई है। इस योजना के तहत पर्यटन मंत्रालय सर्किट के बुनियादी ढांचे के विकास के लिए राज्य सरकारों और केंद्र केंद्र शासित प्रदेशों के प्रशासन को केंद्रीय वित्तीय सहायता प्रदान करता है। तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा आपका ऑप्शन ए पाँच। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। भारत और कौन से देश ने समुद्री द्विपक्षीय अभ्यास का पांचवा संस्करण 6 से 8, 8 अक्टूबर तक अरब सागर में आयोजित किया गया है? Option A America, option B Singapore, option C Japan, option D Sri Lanka. देखिए, भारत जापान समुद्री द्विपक्षीय अभ्यास जीमैक्स का पांचवा संस्करण 6 से 8 अक्टूबर तक अरब सागर में आयोजित किया जा रहा आयोजित किया गया सॉरी आयोजित किया गया है। जिमेक्स 2021 का उद्देश्य समुद्री संचालन के पूरे स्पेक्ट्रम में कई उन्नत अभ्यासों के माध्यम से परिचालन प्रक्रियाओं की एक समस्या, एक सामान्य समझ विकसित करना और अंतर संचालन क्षमता को बढ़ाना है। यह नौसैनिक अभ्यास भारतीय नौसेना और जापानी समुद्री आत्मरक्षा बल के बीच द्विवार्षिक रूप से आयोजित किया जाता है। इस द्विवार्षिक अभ्यास का चौथा संस्करण जो है वो वर्ष 2020 में मध्य उत्तरी अरब सागर में आयोजित किया गया था। भारत और जापान ने जनवरी 2012 में समुद्री सुरक्षा सहयोग पर विशेष ध्यान देने के उद्देश्य से जिमेक्स श्रृंखला की शुरुआत की थी। तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा आपका ऑप्शन सी जापान। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं।
किस राज्य के मुख्यमंत्री जल्द ही राज्य में महिलाओं एवं किशोरियों के स्वास्थ्य एवं स्वच्छता पर ध्यान केंद्रित करते हुए स्वच्छता कार्यक्रम की शुरुआत करेंगे? Option A Kerala, option B Andhra Pradesh, option C Assam, option D Haryana. देखिए, आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री वाई एस जगन मोहन रेड्डी जल्द ही राज्य में महिलाओं एवं किशोरियों के स्वास्थ्य एवं स्वच्छता पर ध्यान केंद्रित करने हेतु स्वच्छता कार्यक्रम की शुरुआत करेंगे। इस पहल के तहत राज्य सरकार द्वारा शिक्षण संस्थानों में मुफ्त सैनिटरी नैपकिन उपलब्ध कराए जाएंगे। राज्य भर के सभी सरकारी स्कूलों और इंटरमीडिएट कॉलेजों में सातवीं से बारहवीं तक की कक्षा में पढ़ने वाली लगभग 10 लाख किशोरियों को प्रति माह 10 सैनिटरी नैपकिन प्रदान किए जाएंगे। शहरी एवं ग्रामीण क्षेत्रों की महिलाओं को सभी वाई एस आर चेयुथा स्टोर्स में सस्ती कीमतों पर गुणवत्तापूर्ण नैपकिन उपलब्ध कराए जाएंगे। इसके अलावा इस कार्यक्रम के तहत राज्य सरकार यूनिसेफ, वॉस और पीएनजी जैसे संगठनों के साथ साझेदारी में मासिक धर्म और स्वास्थ्य एवं स्वच्छता के महत्व पर विशेष जागरूकता कक्षाएं भी आयोजित करेगी। तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा आपका ऑप्शन बी आंध्र प्रदेश। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। हाल ही में भारत और कौन से देश के बीच संयुक्त सैन्य प्रशिक्षण अभ्यास का अजय वॉरियर का छठा संस्करण उत्तराखंड के चौबटिया में शुरू हुआ? Option A United Kingdom, option B Bangladesh, option C Maldives, option D है आपका रूस। देखिए, हाल ही में भारत और यूनाइटेड किंगडम के बीच संयुक्त सैन्य अभ्यास अजय वॉरियर का छठा संस्करण जो है वो उत्तराखंड के चौबटिया में आयोजित हुआ, शुरू हुआ है। इससे पहले भारत और यूके ने बंगाल की खाड़ी में दो दिवसीय द्विपक्षीय पैसेज अभ्यास के में भाग लिया था। अभ्यास यूनाइटेड किंगडम और भारत में वैकल्पिक रूप से आयोजित किया जाता है। इस अभ्यास, यह अभ्यास जो है वो मित्र देशों के साथ अंतर संचालनीयता का विकास और विशेषज्ञता साझा करने की एक पहल का हिस्सा है। भारत और यूके के बीच अन्य संयुक्त अभ्यास के बारे में बात करें तो इसमें नौसेना अभ्यास है एक कोकण और वायुसेना का अभ्यास है इंद्रधनुष। तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा आपका ऑप्शन ए यूनाइटेड किंगडम। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। कौन सा देश जवान गिब्बन के आवास की रक्षा के लिए कदम उठा रहा है जो जलवायु परिवर्तन और मानव अतिक्रमण से संकटग्रस्त है? Option A Brazil, option B Mauritius, option C Indonesia, option D Italy.
देखिए, इंडोनेशिया जावान क्लिप के आ, गिब, सॉरी गिब्बन के आवास की रक्षा के लिए कदम उठा रहा है, जो जलवायु परिवर्तन और मानव अतिक्रमण से संकटग्रस्त है। इनका शिकार जो है वो मांस और व्यापार दोनों के लिए भी किया जाता है। सिल्वर गिब्बन, जिसे जावान गिब्बन के नाम से भी जाना जाता है, एक प्राइमेट है। जो इंडोनेशिया के जावा द्वीप का स्थानिक है। यहाँ पर, यहाँ जहाँ पर जो है ये 2450 मीटर की ऊंचाई तक वर्षा वनों में रहता है। लगभग अभी जो है आपका 4000 जावान गिबन बचे हैं। इसे आईयूसीएन वर्ष 2004 में गंभीर रूप से लुप्त प्राय घोषित किया गया था, लेकिन अब यह लुप्त प्राय की श्रेणी में आ गया है। हालाँकि नवीनतम आईयूसीएन आईयूसीएन अनुमान से पता चलता है कि इनकी जो संख्या है वो घट रही है। साइट्स के परिशिष्ट एक में रखा गया है और आपका जैसे कि बताई पहले भी कि आईयूसीएन में इसे आपका लुप्त प्राय की श्रेणी में रखा गया है। यह भारत में नहीं पाया जाता है और भारत में जो है वो हुब्बन गिब्बन जो है, सॉरी हुलॉक गिब्बन जो है वो भारत में पाया जाने वाला एकमात्र गिब्बन है। जावान गिब्बन जो है वो भारत में नहीं पाया जाता है, ये ध्यान रखिएगा, ठीक है। चलिए, तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा आपका ऑप्शन सी, इंडोनेशिया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। हाल ही में कौन सा देश high ambition coalition for nature and people यानी हैक में शामिल हुआ है? ऑप्शन ए ब्राजील, ऑप्शन बी रूस, ऑप्शन सी दक्षिण अफ्रीका, ऑप्शन डी भारत। देखिए, हाल ही में Bharat high ambition coalition for nature and people यानी हैक में शामिल हुआ है। भारत हैक में शामिल होने वाला पहला ब्रिक्स, ब्रिक्स में आपको पता है ब्राजील, रूस, भारत, चीन और दक्षिण अफ्रीका देश है। तो इसमें जो भारत जो है वो पहला देश है जो हैक में शामिल हुआ है। हैक एक अंतर सरकारी समूह है जो प्रकृति और लोगों के लिए एक वैश्विक समझौते का समर्थन करता है, जो कि प्रजातियों के तीव्र क्षरण को रोक सकता है और महत्वपूर्ण परिस्थिति की परिस्थितिक तंत्र की रक्षा कर सकता है। इसे वर्ष 2019 में कोस्टारिका, फ्रांस और ब्रिटेन द्वारा लॉन्च किया गया था। इसकी सह अध्यक्षता कोस्टारिका और फ्रांस द्वारा की जाती है और इसका सह अध्यक्ष ब्रिटेन है। इसके 70 से अधिक देश हैं जो यूरोपीय, लैटिन अमेरिकी, अफ्रीका और एशिया महाद्वीप से संबंधित है। तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा आपका ऑप्शन डी भारत। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। हाल ही में शुरू हुए गुड सेमेरिटन स्कीम के तहत जो भी सड़क दुर्घटना के शिकार व्यक्ति को गोल्डन आवर के भीतर अस्पताल ले जाकर उसकी जान बचाएगा, उसे भारत सरकार द्वारा कितने हजार रुपए का नकद इनाम दिया जाएगा? ऑप्शन ए पांच हजार, ऑप्शन बी छह हजार, ऑप्शन सी सात हजार, ऑप्शन डी आठ हजार।
देखिए, केंद्र सरकार ने हाल ही में गुड सेमेरिटन सेमेरिटन स्कीम की शुरुआत की है। इसके तहत जो कोई भी सड़क दुर्घटना के शिकार व्यक्ति को गोल्डन आवर के भीतर अस्पताल ले जाकर उसकी जान बचाएगा, उसे सरकार द्वारा पाँच हजार रुपये का नगद इनाम दिया जाएगा। इस संबंध में जारी दिशा निर्देशों के अनुसार एक व्यक्ति को एक वर्ष में अधिकतम पांच बार पुरस्कार दिया जा सकता है। इसमें प्रतिवर्ष 10 राष्ट्रीय स्तर के पुरस्कार भी होंगे, जिसके तहत उन लोगों को चुना जाएगा जिन्हें पूरे वर्ष के दौरान सम्मानित किया गया है और उनमें से प्रत्येक को एक लाख रुपए का पुरस्कार दिया जाएगा। गोल्डन आवर शब्द आमतौर पर दुर्घटना के बाद की एक घंटे की अवधि को संदर्भित करता है, जिसके अंतर्गत पीड़ित की जान बचाना काफी हद तक संभव होता है। तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा आपका ऑप्शन ए पांच हजार रुपये। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने अंतरिक्ष और उपग्रह क्षेत्र में संलग्न कंपनियों के एक समूह, जिस समूह का नाम लिखना है यहाँ पे, समूह का शुभारंभ किया है। तो इस इसमें कौन सा ऑप्शन होगा आपको चुनना है। तो ऑप्शन ए है आपका भारतीय अंतरिक्ष संघ, ऑप्शन बी भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संघ, ऑप्शन सी भारतीय अंतरिक्ष तथा उपग्रह संघ, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। देखिए, हाल ही में जो है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने अंतरिक्ष और उपग्रह क्षेत्र में संलग्न कंपनियों के एक समूह भारतीय अंतरिक्ष संघ यानी आईएसए का शुभारंभ किया है। भारतीय अंतरिक्ष संघ अंतरिक्ष एवं उपग्रह प्रौद्योगिकियों में उन्नत क्षमताओं वाले घरेलू और वैश्विक निगमों का प्रतिनिधित्व करता है। इसके संस्थापक सदस्यों में Bharti Airtel, Larsen and Toubro, Nelco जो कि टाटा ग्रुप का है, OneWeb, Map My India, Walchandnagar Industries तथा अनंत टेक्नोलॉजीज लिमिटेड शामिल हैं। यह भारत में उन्नत वैज्ञानिक एवं अनुसंधान कार्य के लिए एक मजबूत अंतरिक्ष प्रौद्योगिकी प्रौद्योगिकी पारिस्थितिकी तंत्र की सुविधा प्रदान करेगा। हाल ही में सरकार द्वारा भारतीय संगठन भारतीय अंतरिक्ष क्षेत्र में निजी क्षेत्र, शैक्षणिक संस्थानों और अनुसंधान संस्थानों की अधिक भागीदारी सुनिश्चित करने के लिए एक नए निकाय भारतीय राष्ट्रीय अंतरिक्ष संवर्धन तथा प्रमाणीकरण केंद्र का गठन किया है। इस निकाय का गठन का मुख्य उद्देश्य यह सुनिश्चित करना है कि भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन यानी इसरो अपनी आवश्यक गतिविधियों जैसे अनुसंधान एवं विकास, ग्रहों का अन्वेषण और अंतरिक्ष के रणनीतिक उपयोग आदि पर ध्यान केंद्रित कर सके तथा अन्य सहायक कार्यों को निजी क्षेत्र को हस्तांतरित कर दिया जाए। यानी कि कुल मिलाकर जो है इसरो के पास अपना अनुसंधान और विकास, ग्रह का अन्वेषण और अंतरिक्ष के रणनीतिक उपयोग का ही कार्य रहेगा। बाकी जो कार्य है वो आपका निजी क्षेत्र को ट्रांसफर कर दिया जाएगा। और निजी क्षेत्र में आपको पता है अभी जो है आपका भारतीय अंतरिक्ष संघ एक मुख्य संघ के रूप में उभरा हुआ है, जिसका हाल ही में शुभारंभ किया गया है। अभी बाकी काम जो है वो भारतीय अंतरिक्ष संघ करेगा। तो इसका जो सही आंसर है वो है आपका ऑप्शन ए भारतीय अंतरिक्ष संघ। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं।
विश्व भर में प्रतिवर्ष विश्व डाक दिवस का आयोजन कब किया जाता है? ऑप्शन ए 8 अक्टूबर, ऑप्शन बी 9 अक्टूबर, ऑप्शन सी 10 अक्टूबर, ऑप्शन डी 11 अक्टूबर। देखिए, विश्व भर में प्रतिवर्ष 9 अक्टूबर को विश्व डाक दिवस का आयोजन किया जाता है। विश्व डाक दिवस का उद्देश्य विश्व भर में लोगों में लोगों के दैनिक जीवन, व्यापार और सामाजिक तथा आर्थिक विकास में डाक की भूमिका के बारे में जागरूकता बढ़ाना है। विश्व डाक दिवस का आयोजन वर्ष 1874 में स्विट्जरलैंड की राजधानी बर्न में यूनिवर्सल पोस्टल यूनियन की स्थापना की याद में मनाया जाता है। वर्ष 1969 में टोक्यो में आयोजित यूनिवर्सल पोस्टल यूनियन कांग्रेस द्वारा इसे विश्व डाक दिवस के रूप में घोषित किया गया था। यूनिवर्सल पोस्टल यूनियन एक वैश्विक संचार क्रांति पर केंद्रित है, जिसका उद्देश्य दुनिया भर में लोगों के मध्य पत्र व्यवहार की व्यवहार की संस्कृति विकसित करना है। भारत में सर्वप्रथम वर्ष सॉरी वर्ष 1541 में शेरशाह सूरी ने बंगाल और सिंध के बीच घोड़ों के माध्यम से डाक सेवा की शुरुआत की थी। इसे वर्ष 1766 में रॉबर्ट क्लाइव ने एक नियमित डाक प्रणाली की स्थापना की। भारत वर्ष 1876 में यूनिवर्सल पोस्टल यूनियन में शामिल हुआ था। तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा आपका ऑप्शन बी 9 अक्टूबर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। हाल ही में वर्ष 2021 का नोबेल शांति पुरस्कार किसे प्रदान किया गया है? Option A Maria Ressa, option B Dmitry Muratov, option C A और बी दोनों, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। देखिए, हाल ही में वर्ष 2021 का नोबेल शांति पुरस्कार फिलीपींस के पत्रकार मारिया रसा और रूस के दमित्री मुरातोव को, को अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता की रक्षा के उनके प्रयासों के लिए प्रदान किया गया है। वर्ष 2020 में यह पुरस्कार संयुक्त राष्ट्र एजेंसी विश्व खाद्य कार्यक्रम को दिया गया था। मारिया रसा एक खोजी पत्रकार है। वर्ष 2012 में इन्होंने खोजी पत्रकारिता के लिए एक डिजिटल मीडिया प्लेटफॉर्म रैपलर की सह स्थापना की, जिसका नेतृत्व वो स्वयं करती है। उन्होंने seeds of terror in eye witness account of al Qaeda New West Center और Bin Laden to Facebook ten days of abduction ten years of terrorism भी लिखा है। दिमित्री मुरातोव ने मुरातोव ने दशकों से रूस में चुनौतीपूर्ण परिस्थितियों में अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता का बचाव किया है। वर्ष 1993 में उन्होंने अपने 50 साथियों के साथ स्वतंत्र रूसी समाचार पत्र नोवाया गजेटा का प्रकाशन शुरू किया और वे इसके संस्थापकों में से एक है। उन्होंने वर्ष 1995 में समाचार पत्र के प्रधान संपादक के रूप में कार्य किया है। अमेरिका की एक गैर लाभकारी संस्था committee committee to protect journalism ने वर्ष 2007 में मुरातोव को अंतर्राष्ट्रीय प्रेस स्वतंत्रता पुरस्कार विजेताओं में से एक के रूप में सम्मिलित किया था।
तो इसका मतलब ये दोनों ही हैं जो पत्रकार हैं, एक है आपका फिलीपींस की पत्रकार मारिया रसा और दूसरी रूस की पत्रिका पत, सॉरी पत्रकार जो है वो दिमित्री मुरातोव। इन दोनों को नोबेल शांति पुरस्कार प्रदान किया गया है। तो इसका जो सही आंसर होगा होगा आपका ऑप्शन सी, ए और बी दोनों। तो ये था इसके करंट अफेयर। वीडियो पसंद आए तो लाइक, शेयर और कमेंट करना ना भूले। साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले। Thanks for watching, have a nice day, take care.